नमस्कार आप देख रहे हैं टीडीसी निूज आज की सबसे बड़ी खबर है कि प्रधान मंतरी ने रिदमोदी ने माफी मांगी है सायद यद पहली बार है कि प्रधान मंतरी ने भरे मंच से जनता के बीच माफी मांगी है प्रधान मंत्री ने रिन्मोदी की माफी के बाद सियासी जगत का पारा एक बार फिर से गरम हो गया है दरसल पीम महाराश्ट में कोलापूर के सिंधु दुर्ग में छत्रपती सिवाजी महाराज की मुर्ति गिरने के मामले पर बोल रहे थे और केंदर सरकार को घेर भी रही है सिवाजी महाराज की प्रतिमा गिरने को लेकर जारी हंगामे के बीच प्रधान मंत्री नेर्ण मोदी 30 अगस्त को पाल घर पहुँचे थे महाराज के पाल घर में पीम ने क्या कहा आप खुद सुनिये जब 2013 में भारतिय जनता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री पत के उमिद्वार के रुप में निश्चित किया तो मैंने सबसे पहला काम किया था राइगड के कीले पर जा करके छत्रपती सिवाजी महाराज की समाधी के सामने बैठ करके प्रार्षना की थी एक भक्त अपने आराज्य देव को जिस प्रकार से प्रार्षना करता है उसे भक्ती भाव से आशिर्वाद ले करके मैंने राश्ट्र सेवा की एक नई आत्रा का आरंब किया था पिछले दिनों शिंदू दूर्ग में जो हुआ मेरे लिए मेरे सभी साथ्यों के लिए चत्रपती सिवाजी महराज ये सिर्व नाम नहीं है हमारे लिए चत्रपती सिवाजी महराज ये सरथ राजा महराज राज पुरूस मात्र नहीं है हमारे लिए च्छत्रपती सिवाजी महराज आराज्य देव है और मैं आज सर जुका करके मेरे आराज्य देव च्छत्रपती सिवाजी महराज की उनके चरणों में मस्तख रखके माफी मांगता हूँ हमारे संस्कार अलग है हम वो लोग नहीं है जो आए दिन भारत मा के महान सपूत इसी धर्ति के लाग वीर सावर करको अनाप सनाप गालिया देते रहते हैं अपमानित करते रहते हैं देश भक्तों की भावनाओं को कुचलते हैं उसके बावजूद भी वीर सावर करको गालिया देने के बावजूद भी माफी मांगने को जो तयार नहीं है अधालतों में जाकर करके लड़ाई लट्टे को तयार है इतने बड़े महान सपुत का अपमान करके जिनको पस्चा ताप नहीं होता है महाराष्टा की जनता उनके संसकार को अब जान ले और यह हमारे संसकार है कि धरती पर आते ही आज मैंने पहला काम मेरे आराज देव छत्रपति सिवाजी महाराज मैं उनके चरणों में सर जुका करके छमा मांगने का कर रहा हूं और इतना ही नहीं जो जो लोग छत्रपति सिवाजी महाराज को अपने आराज देव मानते हैं उनके दिल को जो गहरी चोट पहुची है मैं ऐसे आराज देव की पूजा करने वालों को भी उनकी भी सर जुका करके छमा मांगता हूं मेरे संस्कार अलग है हमारे लिए हमारे आराज देव से बड़ा कुछ नहीं होता है